नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Aaj Study Official और आज हम बात करेंगे बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा और लोकसभा सांसद कंगना रनौत के ताजा बयानों के बारे में, जिसकी वजह से हरियाणा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी मुश्किलें खड़ी हो गई हैं। दोस्तों, कंगना अपने बेबाक अंदाज और विवादित बयानों के लिए जानी जाती है, लेकिन इस बार उन्होंने कुछ ऐसा कह दिया है जो सीधे-सीधे BJP की राजनीति को नुकसान पहुंचा सकता है। तो दोस्तों, आज अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे कंगना रनौत द्वारा दिए गए बयान का हरियाणा चुनाव पर क्या असर हो सकता है, उन्होंने तीन कृषि कानून को लेकर क्या कहा और क्यों ये BJP के लिए मुश्किलें पैदा कर रहा है। इसके साथ ही हम जानेंगे दोस्तों कि जरनैल सिंह भिंडरावाले पर दिए गए उनके बयान से BJP को सिख समुदाय से किस तरह की प्रतिक्रियाओं का सामना करना पड़ा, उनकी आने वाली फिल्म emergency के रिलीज पर क्यों रोक लगी हुई है और उनका उनके विवादित बयानों से क्या संबंध है। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले वो कर ले और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे फ्यूचर वीडियोस की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कंगना रनौत के उस बयान की जिसने हरियाणा चुनाव से ठीक पहले BJP को सफाई देने पर मजबूर कर दिया। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हरियाणा एक कृषि प्रधान राज्य है और यहाँ के किसानों के लिए कृषि कानूनों का मुद्दा अब भी एक संवेदनशील मुद्दा है। कंगना ने हाल ही में तीन कृषि कानूनों का समर्थन करते हुए इसे सही ठहराया, जो कि BJP के लिए एक बड़ी मुसीबत बन गया। अच्छा, यहाँ आपको बता दूं कि जब ये कृषि कानून लाए गए थे ना, तो देश भर में खास करके पंजाब और हरियाणा के किसानों ने इसका तीव्र विरोध किया था। दिल्ली की सीमाओं पर किसानों ने लगभग एक साल तक धरना दिया था, जिसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने माफी मांगते हुए इन कानूनों को वापस ले लिया था। अब जब हरियाणा में चुनाव होने वाले हैं तो कंगना का कृषि कानूनों का समर्थन करना BJP के लिए राजनीतिक तौर पर घातक साबित हो सकता है। अब इसके बाद BJP ने तुरंत अपने बयान में ये स्पष्ट कर दिया कि कंगना का बयान उनके व्यक्तिगत विचार हैं और पार्टी का इससे कोई संबंध नहीं है। लेकिन सवाल यहाँ ये उठता है दोस्तों कि क्या हरियाणा के किसान इस स्पष्टीकरण को मानेंगे? ऐसे चुनावी माहौल में इस तरह का बयान पार्टी के लिए एक नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है, खासकर जब किसानों के मुद्दे पर अब भी राजनीति हो रही हो। चलिए अब बात करते हैं कंगना के एक और विवादित बयान की, जिसने BJP को फिर से परेशान कर दिया। कंगना ने एक टीवी इंटरव्यू में जरनैल सिंह भिंडरावाले को आतंकी करार दिया। आपको बता दूं दोस्तों कि जरनैल सिंह भिंडरावाले का नाम सिख समुदाय के लिए बेहद संवेदनशील है, खास करके ऑपरेशन ब्लू स्टार के बैकग्राउंड में। अब कुछ लोग ऐसे हैं दोस्तों जो भिंडरावाले को एक संत के रूप में सम्मानित करते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उनको आतंकी मानते हैं। कंगना का ये बयान सिख समुदाय की भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाला साबित हुआ है।
अब इसके बाद BJP के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सोम प्रकाश ने खुद कंगना को इस बयान पर संयम बरतने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि कंगना को ऐसे बयान देने से बचना चाहिए क्योंकि इससे सिख समुदाय के बीच नाराजगी फैल सकती है और ये पंजाब में शांति के लिए खतरा हो सकता है। दोस्तों, कंगना के इस बयान ने BJP को सिख समुदाय के सामने सफाई देने पर मजबूर कर दिया है। सिख समुदाय खासकर पंजाब में BJP के लिए अहम वोट बैंक है और कंगना के इस बयान से पार्टी को नुकसान हो सकता है। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कंगना की emergency की। तो कंगना की विवादित फिल्म emergency भी सुर्खियों में है इस वक्त। इस फिल्म पर सिख समुदाय ने आरोप लगाया है कि इसमें उन्हें गलत तरीके से दिखाया गया है। अदालत में इस फिल्म की सुनवाई के चलते इसकी रिलीज पर फिलहाल रोक लगा दी गई है। इसी बीच कंगना ने जरनैल सिंह भिंडरावाले को आतंकी कहा, जिससे ये विवाद और ज्यादा बढ़ गया। आपको बता दूं दोस्तों कि फिल्म emergency में कंगना ने इंदिरा गांधी का किरदार निभाया है, जो 1984 के ऑपरेशन ब्लू स्टार के बैकग्राउंड पर बनी हुई है। इस ऑपरेशन में भारतीय सेना ने अमृतसर के स्वर्ण मंदिर में घुसकर भिंडरावाले और उसके समर्थकों को मार गिराया था। फिल्म के इस पहलू ने सिख समुदाय के बीच भारी आक्रोश पैदा कर दिया। अब यहाँ सवाल उठता है दोस्तों कि क्या कंगना के बयान BJP के लिए राजनीतिक नुकसान साबित होंगे? तो दोस्तों, हरियाणा चुनावों के मद्देनजर उनका कृषि कानूनों का समर्थन BJP को नुकसान पहुंचा सकता है। किसानों के बीच इस मुद्दे पर अब भी आक्रोश बना हुआ है और इस तरह के बयान वोट बैंक को प्रभावित कर सकते हैं। वहीं सिख समुदाय के खिलाफ दिए गए भिंडरावाले पर उनके बयान ने BJP को पंजाब और सिखों के बीच फंसा दिया है। भले ही BJP कंगना के बयानों से दूरी बनाए रखती है, लेकिन दोस्तों उनकी छवि पार्टी से जुड़ी होने के कारण राजनीतिक नतीजे BJP को भुगतने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, इस पूरे मामले में आपका क्या सोचना है? क्या कंगना के ये बयान BJP को हरियाणा चुनाव में नुकसान पहुंचा सकते हैं या फिर इसका असर उतना बड़ा नहीं होगा जितना माना जा रहा है? अपनी राय हमें कमेंट में जरूर बताएं और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Aaj Study Official को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.